नमस्कार, मैं रुपेश कुमार udaan ias के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत करता हूं। आप सभी को ज्ञात होगा कि छत्तीसगढ़ जो व्यापम है उसके द्वारा छात्रावास अधीक्षक की जो परीक्षा है वो 15 सितंबर को निर्धारित की गई है, जिसको लेकर हमने पुराने वीडियो में सामाजिक अध्ययन का जो पाठ है उसको लेकर हम वीडियो श्रृंखला लेकर आए थे, जिसमें भारतीय इतिहास के जो प्रश्न होंगे, हम पिछले वीडियो में आपके लिए प्राचीन इतिहास का प्रश्न पूरा सॉल्व करवाए थे। आज हम आधुनिक इतिहास एवं संतावन की क्रांति, जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे आप सभी के लिए सामाजिक अध्ययन का होगा, उसको लेकर हम उपस्थित हुए हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक विशेष जानकारी देना चाहूंगा। जो छात्रावास अधीक्षक की जो परीक्षा है, जो गणित विषय से संबंधित है, आप सिलेबस अगर देखे होंगे तो गणित विषय का जो है 25 अंक आना निर्धारित है, और इस 25 अंक में से जो ज्यामिति वाला जो पार्ट है उसमें से लगभग 10 से 12 क्वेश्चन आपके ज्यामिति से आने वाले हैं, जिसको लेकर रवि सर के द्वारा 3 सितंबर 2024 को एक लाइव मैराथन क्लास प्रारंभ किया गया है। इस लाइव क्लास को आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड पर देख सकते हो। अगर आपको ऑफलाइन देखना है तो आप बिलासपुर की शाखा पे पूर्व रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। साथ साथ अगर आप सभी को लाइव देखना है, घर में बैठकर देखना है, तो आप सभी क्या कर सकते हो, udaan ias academy का एप्लीकेशन को download कर सकते हो, जिसमें आप लाइव देख सकते हैं। तो आप दिन न भूलिएगा, 3 सितंबर को है 2024, मंगलवार होगा उस दिन, और ये क्लास सुबह 8 बजे से चलेगा, निरंतर 10 से 12 घंटे की क्लासेस होगी। जैसे कि हमको पता है कि रवि सर जब क्लास लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपको इतना रुचि जग जाता है कि आपको भूख ना प्यास लगता है। तो आप सुबह से आइएगा और किसी को एनर्जी चाहिए तो आप खाना पीना भी पकड़ के लेकर आइएगा, ठीक है। तो आप ध्यान रखेंगे 3 सितंबर 2024 को। एक और जानकारी देना चाहेंगे आप सभी के लिए, udaan ias academy के द्वारा एक नया बैच प्रारंभ किया जा रहा है, छत्तीसगढ़ पीएससी, जो कि लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित की जाती है प्रतिवर्ष, जिसको हम लोग टारगेट बैच लेकर आ रहे हैं। यह बैच होगा 2 सितंबर से प्रारंभ होगी, शाम का बैच होगा 5:30 से 8:30 बजे के बीच, जो कि रायपुर का जो सिटी प्लाजा ब्रांच है, रायपुर सिटी प्लाजा ब्रांच में प्रारंभ किया गया है। ये शाम को 5:30 से 8:30 बजे के मध्य होगा। ये cgpsc प्री के लिए होगा ये। साथ साथ वही सी टेट एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि आपको पता होगा सी टेट एग्जाम जो है प्रतिवर्ष 2 बार होता है, दिसंबर और जून वहां पे कहीं ना कहीं। तो कहीं ना कहीं ये होता है कि बीएड आप कर चुके हैं या डीएलएड कर चुके हैं, तो उसके बाद आपका सी टेट क्लियर नहीं हो पाया है, तो उसको लेकर हम ये आप टारगेट लेके चल रहे हैं कि सी टेट एग्जाम के लिए 10 सितंबर 2024 साढ़े पाँच से साढ़े आठ बजे के मध्य यह बैच संचालित की जाएगी। यह बैच भी रायपुर के सिटी प्लाजा ब्रांच में प्रारंभ की गई है, तो आप जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिएगा यह बैच को, ताकि आपका जो सी टेट एग्जाम है वो कहीं ना कहीं आपकी तैयारी होते जाइएगा। ठीक है, तो हम बढ़ते हैं अपने वीडियो श्रृंखला की ओर। हमारा जो आज का मुख्य टॉपिक है वो संतावन की क्रांति को लेकर है। साथ साथ हम पढ़ेंगे उसी में गवर्नर जनरल और भारतीय इतिहास में जो आधुनिक इतिहास है, गांधी जी संबंधित जो आपका, क्योंकि आपका जो सिलेबस जो दिया गया है हॉस्टल वार्डन में सामाजिक अध्ययन का जो है भारतीय इतिहास का, उसमें क्या क्या दिया, प्राचीन इतिहास में दिया सभ्यता, फिर संतावन की क्रांति और ब्रिटिश नीति दी गई है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं संतावन की क्रांति से संबंधित प्रश्नों को। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है, संतावन की क्रांति का आरंभ कब हुआ? ये तिथि पूछा जा रहा है कि जब हम पढ़ते हैं संतावन की क्रांति, वह किस तिथि से प्रारंभ मानी जाती है। जैसे कि हम पढ़ते हैं अठारह की क्रांति, इस संतावन की क्रांति की जो तात्कालिक कारण में आप पढ़ते हो, आप मंगल पांडे जो कि बैरकपुर छावनी, मंगल पांडे के द्वारा बैरकपुर छावनी से क्या किया गया था, पहली बार विरोध किया गया था बैरकपुर छावनी से, ये विरोध किया गया था। और 29 मार्च 29 मार्च अठारह को दो पुलिस अधिकारी या सैन्य अधिकारी की क्या कर दी जाती है, गोली मारकर हत्या की जाती है सैन्य अधिकारियों की। तो यहाँ पे अगर पूछा जाता है कि अगर नींव कहाँ पे रखी गई थी, तो कहाँ पे, बैरकपुर छावनी पे। 29 मार्च अठारह को इनकी हत्या कर दी जाती है, जिसके अपराध में 8 अप्रैल अठारह को मंगल पांडे को क्या मिलती है, फांसी मिलती है। तो ये तिथि याद करेंगे, 8 अप्रैल अठारह को, जिसके विरोध में माना जाता है 10 मई 10 मई अठारह मेरठ की छावनी से, मेरठ की छावनी से इस विद्रोह का भव्य शुभारंभ होता है। तो अगर पूछा जाता है कि भव्य शुभारंभ संतावन की क्रांति का कहाँ से हुआ, तो मेरठ की छावनी से। नींव कहाँ पड़ी थी, तो आप बैरकपुर छावनी लेंगे। और प्रारंभ कब हुआ था, 10 मई अठारह लेंगे। आप ध्यान रखेंगे, दो अलग अलग है, एक बैरकपुर छावनी है और एक मेरठ की छावनी। तो अगर पूछा जाएगा कहाँ से प्रारंभ हुआ है, तो मेरठ की छावनी से। कब हुआ है, तो 10 मई अठारह तो इसका आंसर क्या होगा आपका? ये सी आंसर सही होगा। आया समझ में? ये थोड़ा बहुत ये भी ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। आजादी की पहली लड़ाई अठारह सौ सत्तावन में किसने भाग नहीं लिया था? अब यहाँ पे आजादी इसलिए बोला जाता है क्योंकि संतावन की क्रांति को भारतीय इतिहास का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम बोला जाता है। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किसने कहा है? तो ये बोलते हैं कौन? विनायक दामोदर सावरकर जी के द्वारा। तो वी डी सावरकर जी ने संतावन की क्रांति को पहली बार क्या बोला? प्रथम स्वतंत्रता संग्राम या स्वतंत्रता आंदोलन। तो ये ध्यान रखेंगे आप, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। अब इसे पूछ क्या रहा है, किसने भाग नहीं लिया? जैसे कि तात्या टोपे, इन्होंने भाग लिया था तात्या टोपे में। रानी लक्ष्मीबाई, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, ये भी भाग लिए थे। बहादुर शाह जफर द्वितीय, आप पढ़ते हैं संतावन की, संतावन की क्रांति का प्रमुख नेता कौन था या मुख्य नेतृत्व करने वाला कौन था या भारतीयों ने किसको नेता चुना था? कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है। तो किसको लेते हो आप? बहादुर शाह जफर को लेते हो। द्वितीय है ना, ध्यान रखें, पहले और आते हैं, लेकिन इसमें जो भगत सिंह है ये शामिल नहीं थे, ये ध्यान रखें। भगत सिंह आएंगे जब 1925 में बनता है Hindustan Republic Army, sorry Hindustan Republic Association. आप पढ़ते हैं उन्नीस सौ सत्ताईस अट्ठाईस में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, या आप पढ़ते हैं इसी में जब होता है आपका लाहौर षड्यंत्र केस, लाहौर षड्यंत्र केस, तो इन सब में आते हैं कौन? भगत। संतावन में नहीं थे, तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? ये डी होगा, ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। तो जो की पॉइंट है यहाँ पे कि किसने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम बोला? वी डी सावरकर। कौन नेता चुने गए? तो बहादुर शाह जफर, ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण क्या था? देखिए यहाँ पे तात्कालिक कारण पूछा गया है। हालांकि संतावन के क्रांति के बहुत सारे कारण थे, जैसे कि हम इसमें सामाजिक कारण भी पढ़ते हैं कि भारतीय समाज में ब्रिटिश के द्वारा क्या प्रभाव पड़ा था। जैसे सामान्य तौर पे हम बता देते हैं आपको, भारत में दास प्रथा का अंत, दास प्रथा का अंत, भारत में सती प्रथा का अंत, भारत में विधवा पुनर्विवाह लागू किया गया था, विधवा पुनर्विवाह लागू, मतलब ये समाज के ही कहीं ना कहीं रूढ़िवादी परंपरा थी जिसको ब्रिटिश सरकार ने बंद कर दिया। आर्थिक नीति था, बहुत सारे आर्थिक कारण भी थे, जैसे कि आप पढ़ते हो एक रैयतवाड़ी व्यवस्था, रैयतवाड़ी, जैसे कि आप पढ़ते हो महलवाड़ी व्यवस्था, महलवाड़ी व्यवस्था, जैसे कि आप पढ़ते हो सबसे इंपॉर्टेंट स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था। तो ये सब क्या था? आर्थिक नीति था कहीं ना कहीं। इसके अलावा आप पढ़ते हो इसमें सैन्य कारण, सैन्य कारण पढ़ लेते हो, सैन्य कारण जिसमें सैनिकों के साथ भेदभाव होता था, सैनिक के साथ भेदभाव, उनके वेतन को लेकर असमानता थी, वेतन को लेकर, जैसे कि उनको आटे के जगह अरट्टा खिलाया जाता था, आटे के जगह अरट्टा, ऐसे बहुत से कारण आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे पूछा क्या है, तात्कालिक कारण क्या था? तो तात्कालिक कारण में आप पढ़ते हो मुख्य रूप से जो बंदूक था, उस बंदूक में जो राइफल जो है वो कारतूस, कारतूस जिसको आप बोलते हो, उस कारतूस में गाय और सुअर के चर्बी का प्रयोग किया गया था। जो वहां पे यूज किया जाने वाला था जो कारतूस, उस कारतूस में उसको नमी से बचाने के लिए उसमें मोटी परत लगाना था उसको। और वो मोटी परत किसका होता है? सुअर का। और उसमें मिक्सअप किसका है? गाय के चर्बी का। तो ये जो आपका गाय है वो हिंदू धर्म के लिए कहीं ना कहीं पवित्र मानी जाती है और मुस्लिम धर्म में इसको <clears throat> अपवित्र माना जाता है। तो मामला क्या है? धार्मिक, धर्म से संबंधित है। तो यहाँ पे ऑप्शन देखो, डलहौजी की नीति, ये मुख्य कारण नहीं था, लेकिन कारण में आता है, हड़प नीति आता है उसमें, अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह करना, हाँ ये सही है आपका। सैनिक असंतोष, ये था मुख्य रूप से आप जब पढ़ते हो कि यहाँ पे सैनिकों को क्या था, भेदभाव किया जाता था, वेतन में कमी, आटे की जगह अरट्टा, तो ये भी कारण था, ऐसा नहीं है। आर्थिक शोषण ये भी हुआ था कहीं ना कहीं, लेकिन यहाँ पे तात्कालिक क्या पूछा गया है कि अंग्रेजों का धर्म में क्या किया गया था, हस्तक्षेप किया गया था। तब जाके मंडल पांडे क्या किए थे, उसका विरोध किए थे कि हम जो है इस कारतूस का प्रयोग नहीं करेंगे ऐसा करें। तो ध्यान रखेंगे आप, इसका आंसर क्या होगा आपका, बी होगा ना। चलिए अगला प्रश्न, संतावन की क्रांति में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? तो संतावन की क्रांति की शुरुआत हुई थी मेरठ से, अब वो भारत के अलग-अलग क्षेत्रों में फैल गया था। तो वो क्षेत्र कौन-कौन से हैं जहां से किसी ने क्या किया, नेतृत्व किया? तो हमको पूछा जा रहा है कानपुर, उत्तर प्रदेश, तो कानपुर में कौन होते हैं? नाना साहब। जैसे कुंवर सिंह कहाँ के थे? बिहार में थे, ध्यान रखेंगे। तात्या टोपे कहाँ पे थे? ग्वालियर वाले क्षेत्र से तात्या टोपे। लक्ष्मीबाई कहाँ के थे? झांसी के क्षेत्र में थे। तो सब अलग-अलग जगह से नेतृत्व किए। यहाँ पूछा है कानपुर, तो आपको याद करना है नाना साहब को। मैं आपको बता देता हूं और कौन-कौन कहाँ से किए हैं, ये थोड़ा आप देख लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा है झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, लखनऊ से बेगम हजरत महल है, इलाहाबाद से मौलवी लियाकत अली, फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला खां, जगदीशपुर से कुंवर सिंह, जगदीशपुर मतलब बिहार, ये ध्यान रखेंगे। मेरठ से कदम सिंह, असम से कौन आते हैं? मनीराम दत्त आते हैं। तो ये अलग अलग क्षेत्र से हैं, थोड़ा ध्यान रखिए, कभी क्वेश्चन ऐसा पूछा जा सकता है। आया समझ में ये? चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद किसने भारत की बागडोर संभाली? यहाँ पूछा जा रहा है जब संतावन की क्रांति खत्म हो चुका था तो उसके बाद किनके हाथ में पूरी सत्ता चली गई थी? तो आप पढ़ते हैं भारत में संतावन की क्रांति के बाद आता है भारत शासन अधिनियम, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन। इस भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत जो भारत में गवर्नर जनरल का पद होता था, गवर्नर जनरल का पद को क्या बनाया गया? वायसराय। तो वायसराय जो है कौन थे? Lord Canning. अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा संतावन के क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन थे, तब लॉर्ड कैनिंग। अब हुआ क्या, ये पद को सृजन किए किसके द्वारा? महारानी विक्टोरिया, महारानी विक्टोरिया अर्थात ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश क्राउन या ब्रिटिश ताज, जिसको आप पढ़ते हो किताबों में कि ब्रिटिश ताज के अधीन चला गया था, ब्रिटिश ताज ब्रिटिश क्राउन। तो कौन थे महारानी विक्टोरिया थी। तो किसके हाथ में चले गए? देखो यहाँ पे महारानी विक्टोरिया, ये आंसर लेना है, ध्यान रखेंगे आप कौन उसको सत्ता को आगे चलाया सकते, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सत्रह सौ चौसठ में बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का गवर्नर निम्नलिखित में से कौन सा था? कौन थे इनमें से जब बक्सर का युद्ध हुआ था? तो आप भारतीय इतिहास में दो प्रमुख युद्ध पढ़ते हो, एक प्लासी का युद्ध और दूसरा कौन सा? बक्सर का युद्ध। जैसे कि आप पढ़े होंगे प्लासी का युद्ध, प्लासी का जो युद्ध हुआ था ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन पे, और इस समय गवर्नर कौन थे? तो इस समय गवर्नर थे रॉबर्ट क्लाइव, रॉबर्ट क्लाइव रहते हैं। लेकिन यहाँ पूछा गया है बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौसठ में, और सत्रह सौ चौसठ में उस समय बंगाल में कौन थे? तो क्वेश्चन आता है, तो उस समय बंगाल में बनाया गया था किसको? मीर कासिम, मीर कासिम थे। और इधर से ब्रिटिश तरफ से कौन आएंगे? मुनरो, मुनरो आते हैं यहाँ से। अब मीर कासिम के साइड से कौन होता है? एक होता है दिल्ली का बादशाह शाह आलम द्वितीय, शाह आलम द्वितीय ये होंगे। और एक अवध का नवाब आता है शुजाउद्दौला, शुजाउद्दौला, ये होते हैं। तो ये तीनों एक साइड होते हैं, मीर कासिम, शाह आलम द्वितीय, शुजाउद्दौला। और एक तरफ कौन है? British East India Company, British सरकार है। तो ये संघर्ष होता है कब? सत्रह सौ चौसठ में। अब ये चौसठ में जो युद्ध हो रहा है इसमें माना जाता है ब्रिटिश सरकार जीत जाती है और इन लोग पराजित हो जाते हैं, जिसमें दिल्ली के शाह आलम के साथ संधि होता है और अवध के नवाब के साथ संधि होता है, इलाहाबाद की संधि इसको बोली जाती है। तब ये घटना जब घट रही है तो उस समय बंगाल में गवर्नर कौन है ये पूछा जाता है आपको। तो इस समय कौन आते हैं? वेंसीटाट। वेंसीटाट नामक क्या होते हैं? गवर्नर होते हैं। तो आंसर क्या होगा आपका? ये सी आंसर सही होगा, ध्यान रखेंगे आंसर सी। रॉबर्ट क्लाइव नहीं होते, रॉबर्ट क्लाइव जो है प्लासी के युद्ध में थे। और ये प्लासी का युद्ध किसके साथ हुआ था? तो एक साइड होते हैं कौन? मीर जाफर, मीर जाफर होते हैं, ये ध्यान रखेंगे, मीर जाफर के साथ होता है ना। और यहाँ पे कौन है? मीर कासिम है, दोनों अलग अलग है, ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। तो ये हो गया आपका। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने भारतीय राज्यों के लिए सहायक संधि की नीति अपनाई थी? तो भारतीय इतिहास में आप एक पढ़ते हो जिसमें एक सहायक संधि की शुरुआत होती है और सहायक संधि के शुरुआत करने वाले होते हैं भारत में लॉर्ड वेलेजली। सहायक संधि सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में चालू कौन करवाए? लॉर्ड वेलेजली, इनके द्वारा प्रारंभ किया जाता है। लेकिन अगर पूछा जाएगा सहायक संधि के जनक कौन है, तो जनक अलग होते हैं। आप एक पढ़ते हैं डुप्ले, फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले जनक है, लेकिन इसको भारत में लागू किसने करवाया? तो वेलेजली ने लागू करवाया। तो इस सहायक संधि में होता क्या था? मेन ये था कि जो ब्रिटिश के समय था रियासतें, उनके प्रशासन में एक क्या होगा, ब्रिटिश अधिकारी होगा, उनका सैन्य सहायता भी कौन करेगा, ब्रिटिश के एक सैनिक करेंगे, लेकिन उसका खर्चा जो आपका व्यय होगा उसका वहन किसके ऊपर होगा, उस राजा के ऊपर होगा। तो इसके तहत यहाँ पे पहला अपनाने वाले कौन थे, हैदराबाद, ये ध्यान रखेंगे, हैदराबाद स्वीकार किया था पहला सहायक संधि। फिर आप पढ़ते हो मैसूर और एक आप पढ़ते हो तंजौर, हैदराबाद, मैसूर और तंजौर, ये तीनों याद कर लेना बस क्रम में, ऐसा याद कर लेना। एच एम टी चावल, ठीक है, H M T, Hyderabad, Mysore और एक तंजौर करके। तो ये इंपॉर्टेंट है। सहायक संधि शुरुआत किसने करवाया, तो हमारे यहाँ कौन होते हैं, लॉर्ड वेलेजली। जनक कौन है तब, डुप्ले। किसने पहला लागू किया, हैदराबाद के ऊपर लागू होता है। तो ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर सी, तो इसका सही आंसर क्या होगा, ये सी होगा, ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किसको भारतीय पुनर्जागरण का पिता कहा जाता है? तो भारत में, आधुनिक भारत की बात करें अगर, तो आधुनिक भारत में एक होते हैं राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ने क्या किया था? भारत में सामाजिक सुधार के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान दिया था। सामाजिक सुधार के क्षेत्र में, जैसे कि आप काफी सारी चीजें पढ़ते हो, 1828 जैसे कि आप पढ़ते हो ब्रह्म समाज, अठारह सौ उनतीस सती प्रथा का अंत, ऐसा करके बहुत सारे कार्य करवाए हैं कौन? राजा राम मोहन राय ने, जिसको लेकर इनको बोला जाता है क्या? भारतीय पुनर्जागरण का पिता। ध्यान रखेंगे, राजा राम मोहन राय। ये राजा की उपाधि कौन दिए थे ये भी पूछा जाता है, तो आप पढ़ते हो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय, इन्होंने उपाधि दिया था राजा को। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? राजा राम मोहन राय, ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। सती प्रथा का अंत में सहायक किए थे विलियम बेंटिंक के साथ। आत्मीय सभा बनाते हैं, इनकी बुक भी पढ़ते हो संवाद कौमुदी, और एक पढ़ते हो मिरातुल अखबार कहीं ना कहीं वहां पे वो, ऐसे काफी सारे कार्य हैं, आप पढ़ते जाएंगे उनके बारे में, ठीक है। ब्रह्म समाज की स्थापना की है कहीं ना कहीं वहां पे वो, तो ऐसे काफी सारे वहां पे बनवाते हैं वहां पे, ठीक है, इस वजह से बोला जाता है। चलिए अगला प्रश्न, लॉर्ड डफरिन के वायसराय के काल में एक महत्वपूर्ण घटना थी, इनमें से कौन सी ऐसी घटना है जो डफरिन के समय हुआ था? तो यहाँ पे डफरिन आते हैं अस्सी चौरासी के बीच में, रामकृष्ण मिशन संबंधित नहीं है, ढाका में मुस्लिम लीग 1906 में होता है जो बाद में आप पढ़ते हो वहां पे वो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अठारह सौ पचासी, प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर। तो ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है, आईएनसी, इंडियन नेशनल कांग्रेस, इसका गठन हुआ था 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को, और इस समय कौन थे वायसराय? लॉर्ड डफरिन, ये ध्यान रखेंगे। और आईएनसी के संस्थापक पूछा जाएगा, मान लो जाए संस्थापक, तो आप पढ़ते हो ए ओ ह्यूम, ए ओ कौन थे? ह्यूम थे, ये ध्यान रखेंगे। साथ साथ जिस समय स्थापना हो रहे है उस समय गवर्नर कौन है? तो इस समय कौन है? लॉर्ड डफरिन है, ये याद करना है। प्रथम अध्यक्ष कौन हुए? प्रथम अध्यक्ष तो याद करना है व्योमेश चंद्र बनर्जी, वीसी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये थे, याद करना। पहला मीटिंग कहाँ पे हुआ? स्थान ग्वालियर टैंक, ग्वालियर टैंक कहाँ पे है ये? बंबई पे है, ये भी ध्यान रखना। कितने सदस्य आए थे? तो बहत्तर सदस्य आए थे, ये भी याद करना। तो ये थोड़ा मैं डिटेल बता दिया हूँ। गठन कब हुआ? 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को। संस्थापक कौन है? ए ओ ह्यूम या जनक बोला जाता है। गवर्नर कौन थे उस समय? तो लॉर्ड डफरिन। प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी। अध्यक्षता जहां पे किया गया था स्थान ग्वालियर टैंक बंबई पे। कितने सदस्य आए थे? बहत्तर। याद रखेंगे आप, गोकुल दास संस्कृत महाविद्यालय पे इसका क्या होता है? पहला मीटिंग होता है। क्लियर हुआ ये? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका आंसर लगा लेना आप सी।
ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, क्रांतिकारियों के लिए गुप्त समाज अभिनव भारत समाज का गठन किया गया था। तो आप पढ़ते हो कि भारत में जब 1900 के बाद जो समय आता है, लगभग 1904 में इसका स्थापना होता है, और इसकी स्थापना करने वाले कौन है? V D Savarkar ji. V D Savarkar, ये ध्यान रखेंगे। और इनके भाई होते हैं गणेश दामोदर सावरकर, उनके द्वारा एक गुप्त समाज की स्थापना की जाती है जो क्रांतिकारी रूप में क्या करती है, ब्रिटिश सरकार का विरोध करती है। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे आंसर कौन होंगे, V D Savarkar. ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, नरम दल और गरम दल रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन किस अधिवेशन में हुआ था? तो आप भारतीय इतिहास में घटना पढ़ते हो जो आपका आईएनसी है, कांग्रेस पार्टी, इस आईएनसी का, कांग्रेस पार्टी का एक मीटिंग हुआ था 1907 में, 1907 में, जिसको बोला जाता है सूरत अधिवेशन। सूरत अधिवेशन। कारण ये था कि भारत में 1905 एक महत्वपूर्ण घटना घटी थी, बंगाल विभाजन। 1905 की बात है, बंगाल विभाजन। और इसी बंगाल विभाजन में प्रमुख रूप से दो आंदोलन चलाया गया था, एक था स्वदेशी आंदोलन और एक होता है बंग भंग आंदोलन, बंग भंग आंदोलन। तो इसी का विस्तार करने हेतु एक अधिवेशन होता है, मीटिंग होता है, सम्मेलन बोल सकते हो आप लोग, ठीक है ना। तो जब बंगाली विभाजन के लिए काम चल रहा था तो कांग्रेस का एक मीटिंग होता है, जिसे माना जाता है कुछ ऐसे लोग होते हैं जो पहले पढ़ते थे ना उदारवादी या उग्रवादी, तो उग्रवादी मतलब थोड़ा सा क्रांतिकारी बोल सकते हैं आप कहीं ना कहीं वहां पे वो, या उग्र प्रवृत्ति के हैं, हड़ताल करते हैं, हिंसक घटनाएं होती है जिसमें बहुत से लोग शामिल होते थे। और नरम जिसको उदारवादी बोला जाता है, जैसे कि दादा भाई नौरोजी जी हैं, ऐसे बहुत से लोग थे जो ब्रिटिश के साथ साथ कहीं ना कहीं नरम या तो पत्र के माध्यम से अपनी मांगों को रखते थे वहां पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या होता है, सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है, मतों में भेद हो जाता है कि अलग अलग होंगे ऐसा करके। तो एक होता है आपका नरम दल और एक होता है आपका गरम दल। तो कभी पूछा जाएगा कौन से अधिवेशन में इनका विभाजन हुआ था, सूरत अधिवेशन कब हुआ, 1907 में। तो इस अधिवेशन में कोई ना कोई अध्यक्षता करने वाला होगा, तो इसके अध्यक्षता करने वाले कौन होते हैं, रास बिहारी बोस। रास बिहारी घोष, ये ध्यान रखें, घोष बाबू ना, घोष और रास बिहारी बोस अलग होते हैं, यहाँ पे घोष बाबू है, ध्यान रखेंगे आप, रास बिहारी घोष। तो ये अध्यक्ष थे कब, 1907 में। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, ये बी आंसर ये सही होगा आपके लिए, ठीक है। और बंगाली विभाजन कब हुआ था, 1905 में। कौन थे उस समय गवर्नर, लॉर्ड कर्जन। ये भी क्वेश्चन बन सकता है, मैं यहीं पे बता देता हूँ आपको। तो क्वेश्चन कहीं भी जाए वन लाइनर फैक्ट आएंगे आपके लिए, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित को सही तिथिवार क्रम में नीचे दिए गए कोड से चुनिए। तिथिवार क्रम में मतलब पहले कौन सी घटना घटी है, फिर अंत में कौन सा घटा है। तो इसके लिए आपको पहले तो इनका तिथि पता होना चाहिए आप सभी को। रोलेट एक्ट, रोलेट एक्ट आता है मार्च 1919 में, जिसको आप काला कानून बोलते हो, ये आया। साइमन कमीशन की घोषणा हुई 1927 में, आया कब? 3 फरवरी 1928 को। होम रूल लीग आंदोलन, इसकी शुरुआत होती है वर्ष 1916। इसकी शुरुआत हुआ था तिलक जी के द्वारा और एनी बेसेंट के द्वारा। गांधी जी और इरविन के बीच समझौता होता है 5 मार्च 1931, ये डेट आ चुका है 5 मार्च 1931 को। जब गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन करते रहते हैं तब उस दौरान ये होता है, ध्यान रखेंगे आप। अब तिथि जमाइए, सबसे पहला कौन सी घटना घटी देखिए, सी, दूसरे नंबर में ए, तीसरे नंबर में बी और चौथे में कौन सा D, C A B D. तो यहाँ पे ऑप्शन देखो, ऑप्शन नंबर डी आया समझ में ये। तो आप ऐसे जमाइएगा, क्रम पूछा गया है, तिथि बार पूछा गया है कि पहली घटना कौन सी घटी है, फिर ऐसा क्रम में जमाना है आप सभी को, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पूना पैक्ट संबंधित है, तो पूना पैक्ट मुख्य रूप से हुआ था जब गोलमेज सम्मेलन होता है। तीन गोलमेज सम्मेलन हुआ है, पहला, दूसरा और तीसरा, जिसमें भीमराव अंबेडकर तीनों में शामिल होते हैं। जो सेकंड नंबर के गोलमेज सम्मेलन होता है उसमें कांग्रेस पार्टी शामिल होती है, गांधी जी जाते हैं वहां पे, तब वहां पे विरोध किया जाता है दलितों के लिए जो आरक्षण की मांग की जाती है। तब वापस जब आ जाते हैं तो गांधी जी जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन द्वितीय चालू कर देते हैं। तब उनको कहाँ के जेल में रखते हैं? पूना के जेल में। तो पूना जेल में कौन है? गांधी जी। गांधी जी होते हैं पूना के जेल में। और इसी दौरान घोषणा हो जाती है मैकडोनाल्ड अवार्ड। मैकडोनाल्ड अवार्ड जैसे को बोलते हैं सांप्रदायिक पंचायत, सांप्रदायिक पंचायत। और सांप्रदायिक पंचायत कहने का मतलब है दलितों के लिए पृथक निर्वाचन। दलितों के लिए क्या लाया गया था? पृथक निर्वाचन प्रणाली लाई गई थी। तब वहीं पे गांधी जी क्या करते हैं? आमरण अनशन कर देते हैं, आमरण अनशन। तो यहाँ पे गांधी जी इस समय भारत के प्रमुख नेता के रूप में जाने जाते थे, मुख्य नेता थे। तो कहीं ना कहीं जेल में जब ब्रिटिश सरकार थी तो कहीं ना कहीं डर गई कि आमरण अनशन कर रहे हैं, कहीं कुछ हो जाए तो बहुत गड़बड़ हो सकता है। तब वहां पे अंबेडकर जी को बुलाया गया। तो गांधी जी और भीमराव अंबेडकर जी के मध्य एक समझौता हुआ दलित को लेकर, ठीक है ना, गांधी जी और अंबेडकर जी के मध्य। और वही समझौता हुआ 24 सितंबर 1932 को। इस तिथि को क्या होता है? सम्मेलन होता है। और इसी दिन को क्या बोला जाता है? पूना पैक्ट, या इसको बोलते हैं पूना समझौता। पूना पैक्ट या क्या बोलेंगे? पूना समझौता। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि जेल पे हो रहा है, तो नाम क्या पड़ गया? पूना से पूना पैक्ट।
तो यहाँ किसे संबंधित है ये? दलितों के लिए, ध्यान रखेंगे आप, दलित वर्ग संबंधित। आंसर क्या होगा आपका? ये ए सही होगा। आया समझ में ये? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से किसने रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट की स्थापना किया था? जब सुभाष चंद्र बोस जो है सिंगापुर जाते हैं और वहां पे आजाद हिंद फौज से क्या कर लेते हैं, वहां पे शामिल जब होते हैं तो उनके द्वारा अलग अलग रेजिमेंट की स्थापना की जाती है। नेहरू रेजिमेंट होता है, गांधी जी के नाम पे होता है, अपने नाम पे होता है, और एक महिलाओं के लिए होता है कौन सा? रानी लक्ष्मीबाई रेजिमेंट। तो कौन चलाया था इसको? सुभाष चंद्र बोस। सॉरी, इसमें आंसर सुभाष चंद्र बोस होगा ना, सही आंसर क्या होगा? सुभाष चंद्र बोस होंगे, ध्यान रखेंगे आप, आजाद हिंद फौज में जब बनाते हैं तब। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस राजा ने दक्षिण पूर्वी एशिया के मलाया में भारतीय साम्राज्य की स्थापना की थी? तो आप जब पढ़ते हो दक्षिण पूर्वी एशिया की बात करें अगर, तो ये जो आपका भारत है और भारत से एक लगा हुआ द्वीप है अंडमान निकोबार, और इससे लगा हुआ आपका इंडोनेशिया, यहाँ पे अलग अलग मलेशिया वगैरह क्या है, अलग अलग क्षेत्र है। तो इन क्षेत्र पे शासन कौन पहले चालू किया था? शैलेंद्र नाम के राजा ने, ये ध्यान रखेंगे आप, शैलेंद्र। जैसे कि अभी एक क्वेश्चन आया था जावा को लेकर, जावा पे एक बना था बोरोबुदुर, बोरोबुदुर बौद्ध स्तूप, बोरोबुदुर बौद्ध स्तूप किन के समय बना था? तो शैलेंद्र था वो कहीं ना कहीं। तो ये बताता है कि उस क्षेत्र में भारतीय राजाओं का प्रभुत्व था कहीं ना कहीं, तो ये जावा में था। तो आंसर आप यहाँ रखेंगे कहीं ना कहीं, तो इसका आंसर क्या होगा आपका? बी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। गांधी जी ने किस आंदोलन में करो या मरो का नारा दिया था? तो गांधी जी ने पहली बार ऐसा बोला था कि या तो आप अपने स्वतंत्रता के लिए अभी कर लो कुछ, लड़ लो, या जीवन भर कहीं ना कहीं ब्रिटिश सरकार के अंदर रहकर क्या हो जाते हो आप, मरते रहोगे। मतलब ये था जितना हो सके प्रयास कर लो मरते दम तक। तो ये कब बोले थे? 1942 में, भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत होती है कहाँ से? ग्वालियर टैंक, 8 अगस्त 1942 को ये चालू होता है, और इसी में नारा देते हैं करो या मरो का, ये ध्यान रखें, करो या मरो का नारा। इससे क्या हुआ, गांधी जी युवाओं को प्रेरित किए, इससे क्या हो गया, वो जो आंदोलन था अत्यधिक उग्र हो जाती है, जिसमें आप पढ़ते हो कि जैसे ही आंदोलन चालू होता है बहुत शीघ्र ही क्या हो जाता है, इसका पतन हो जाता है, क्योंकि इसके विरुद्ध में ब्रिटिश सरकार क्या चलाती है, operation zero hour, operation zero hour. इससे क्या हुआ, एक सेकेंड गवाए बिना जितने भी नेता हैं उनके क्या करना है, गिरफ्तारी करना है। तो इस ऑपरेशन जीरो आवर के तहत गिरफ्तार हो जाते हैं सभी के सभी, मतलब भारत छोड़ो आंदोलन क्या हो जाता है, नेतृत्वहीन हो जाता है। आप ध्यान रखेंगे यहाँ पे, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका, ये भारत छोड़ो आंदोलन, ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? चलिए इसका मैं पूरा डिटेल पढ़ाया हूं आप सभी को, आप इसका जवाब देंगे कि इसका सही आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। जितना समझाया हूं पता चले कि जब समझा रहा हूं आपको समझ में आ रहा है कहीं ना कहीं वहां पे, तो आंसर का जवाब आप देंगे आप लोग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, ऑपरेशन पोलो जुड़ा हुआ है। जैसे अभी ऑपरेशन जीरो आवर देखें तो ऑपरेशन पोलो, तो ऑपरेशन पोलो मुख्य रूप से होता है रियासत से संबंधित। आजादी के बाद क्या हुआ था, रियासतों का एकीकरण, रियासतों का एकीकरण, और इसको एकीकरण करने में सबसे बड़ा योगदान किनका था? सरदार पटेल जी का, सरदार वल्लभ भाई पटेल ये किए थे। ऑप्शन ये था रियासतों के बाद जब ब्रिटिश सरकार ने नियम बनाया था, या तो रियासत स्वतंत्र हो सकते हैं, या पाकिस्तान में शामिल हो सकते हैं, या तो भारत में शामिल हो सकते हैं। तो तीन जो रियासत था, एक रियासत था जम्मू कश्मीर, एक रियासत था जूनागढ़ और एक रियासत था आपका हैदराबाद। ये तीनों क्या किए थे, नाटक किए थे कि हम लोग क्या रहेंगे, स्वतंत्र रहेंगे। तब माना जाता है कि कश्मीर में मुस्लिम कबीलाई के द्वारा आक्रमण किया गया था। तब यहाँ पे संधि होता है एक भारत सरकार के द्वारा, विलय पत्र। तो विलय पत्र या तो संधि पत्र के तहत कौन शामिल हो गया भारत में? कश्मीर। जूनागढ़ गुजरात में है, ये शामिल हो जाता है जनमत संग्रह से, लोगों को जनमत संग्रह करवाकर ये एकत्रित हो जाते हैं, तो ये भारत में शामिल हो गया। अब बच गया कौन? हैदराबाद। निजाम का शासन था यहाँ पे, ये भी नाटक किए थे। तो यहाँ पे क्या हुआ था, सैन्य कार्यवाही हुआ था, सैन्य कार्यवाही। और उस सैन्य कार्यवाही में जो ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन पोलो। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है, हैदराबाद राज्य में सैनिक कार्यवाही से है, तो ऑप्शन क्या होगा, ये डी होगा। ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन पूछ सकता है आपको कि operation zero hour, operation polo, zero hour Bharat छोड़ो आंदोलन पे, और ये आपका हैदराबाद में सैनिक कार्यवाही करने के लिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है पूछा गया है, तो कौन सा सुमेलित सही नहीं है? गदर पार्टी, फ्रंटियर गांधी, या आप सीमांत गांधी बोल सकते हैं इन्हीं को, फ्रंटियर या Seemant Gandhi, Seemant Gandhi, Indian National Army INA, Bharat के प्रथम राष्ट्रपति, ऐसा पूछा गया है कौन सा सही नहीं है करके। तो देखते हैं इसमें कौन सही नहीं है। चलिए पहला लिखा है क्या आपका गदर पार्टी। ये जो गदर पार्टी है सैन फ्रांसिस्को में था, यूएसए में 1913 पे। इसकी जो स्थापना हुआ था लाला हरदयाल, और एक नाम पढ़ते हो सोहन सिंह भाखना। अब यहाँ पे क्या दिया है, लाला लाजपत राय दिया है, पहला ही गलत हो गया है ये। फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी किसको बोलते हैं? खान अब्दुल गफ्फार। आईएनए में कौन थे? सुभाष चंद्र बोस। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये भी सही है, ये भी सही है, तो पहला वाला ही गलत है, तो आंसर क्या होगा आपका, ये ए होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
निम्नलिखित प्रधानमंत्रियों में से किसने भारत में क्रिप्स मिशन भेजा था? तो क्रिप्स मिशन का आगमन होता है मार्च 1942 में, 1942 में आगमन होता है क्रिप्स मिशन, जिसमें भेजने वाले कौन होते हैं? विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल, ये ध्यान रखें, क्रिप्स की अध्यक्षता में भेजा जाता है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? Winston Churchill, option D. चलिए नेक्स्ट, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे। हम पढ़ते हैं एक आए थे governor Warren Hasting. Warren Hasting, इनके समय क्या होता है, सत्रह सौ चौरासी में the Asiatic society, Asiatic society का गठन होता है। कहाँ पे? बंगाल पे। ये था क्या? प्राचीन, प्राचीन ग्रंथ पे अध्ययन करने वाला क्या थी? संस्था थी। या बोल सकते हो प्राचीन इतिहास के जितने भी ग्रंथ हैं उनके संबंध में एक अध्ययन करने वाली संस्था थी प्राचीन ग्रंथ में, जिसके संस्थापक माने जाते हैं कौन? विलियम जोन्स। विलियम जोन्स माने जाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर ए आपको दिखाई दे रहा होगा विलियम जोन्स, ये याद करना है आपको, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन फंस सकता है। बना कब था? सत्रह सौ चौरासी में। किनके समय? वारेन हेस्टिंग समय। किसने बनाया? William Jones. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है, जैसे कि हमने आप सभी को बताया था राजा राम मोहन राय अठारह सौ अट्ठाईस में आपको बताया गया था कि उन्होंने क्या बनवाया था, एक ब्रह्म समाज की स्थापना किया था कहीं ना कहीं। सेम उसी प्रकार दयानंद सरस्वती का नाम है भारतीय समाज सुधार के रूप में। वर्ष 1875 इस समय एक बनता है क्या आपका मुख्य रूप से आर्य समाज, आर्य समाज, ये ध्यान रखेंगे आप, ठीक है ना। और इसके संस्थापक कौन होते हैं? दयानंद सरस्वती जी, दयानंद सरस्वती। और इनका एक नारा बहुत फेमस है, वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो, ये ध्यान रखेंगे, ये आ सकता है किसने कहा वेदों की ओर लौटो करके, तो ये कौन है? दयानंद सरस्वती है। तो ऑप्शन कौन सा आपका? आर्य समाज, ये ध्यान रखेंगे। चलिए लास्ट प्रश्न है आपके लिए, नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तारी हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया? गांधी जी ने क्या किया था? नमक कानून तोड़ा था। आप पढ़ते हो गांधी जी का दांडी यात्रा, जो कि मुख्य से चालू कहाँ से होती है, आप इसको पढ़ोगे कहाँ से? साबरमती से। साबरमती से कहाँ तक करते हो? दांडी तक क्या करते हैं? यात्रा करते हैं। जिसमें आप पढ़ते हो कि गांधी जब पैदल यात्रा करते हैं तो लगभग 24 दिन का पैदल यात्रा होता है, लगभग दो सौ पचासी किलोमीटर के आसपास का होता है। तो ये ध्यान रखेंगे कि जब नमक कानून तोड़ा तब उनके बाद क्या होता है, उनकी गिरफ्तारी हो जाती है। उसके बाद जो सविनय अवज्ञा आंदोलन चलते रहता है, उसी सविनय अवज्ञा आंदोलन जो 6 अप्रैल से प्रारंभ होती है, 6 अप्रैल 1930।
6 अप्रैल 1930 को क्या चालू हुआ था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन। और इसी आंदोलन के दौरान क्या होता है, गांधी जी की गिरफ्तारी हो जाती है। और गिरफ्तारी के बाद इस आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, ये पूछा जा रहा है। तो आप इसे पढ़ते हो अब्बास तैयब जी, ये ध्यान रखेंगे। अब्बास तैयब जी क्या करते हैं, इस आंदोलन के नेतृत्व करते हैं। तो आज मैं जो प्रश्न लेके जो आया हूं वो संतावन की क्रांति और आधुनिक इतिहास से संबंधित। मैं कोशिश किया हूं कि जो टॉपिक, जो प्रश्न दिए गए उससे रिलेटेड कुछ चीजें आपको बताया जाए, जिससे आपके आने वाले एग्जाम में क्या हो, थोड़ा सा हेल्प हो जाए। इसी प्रकार हम आगे और वीडियो लेकर आएंगे सामाजिक अध्ययन को लेकर। कहीं ना कहीं आपका भारत का भूगोल है, उसमें संविधान है, तो जो संबंधित शिक्षक है वो आपके लिए वीडियो श्रृंखला लेके आएंगे। आप निरंतर बने रहिएगा। और आप सभी को मैं बार बार बताना चाहूँगा कि मैराथन क्लास 3 सितंबर से प्रारंभ हो रही है मैथ्स को लेकर। धीरे से आपके लिए सभी मेन जो सब्जेक्ट हैं, जैसे कि आपका मैथ्स, कंप्यूटर, हिंदी, छत्तीसगढ़ का इतिहास, करेंट अफेयर, इसको लेकर जो मैराथन क्लास की जाएगी। तो आप हमारे udaan ias academy के साथ बने रहिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।